दो जून 1947 जब दिल्ली के एक कमरे में करीब दरजन भर लोग मिलकर करोडों लोगों का भविश्य लिखने जा रहे थे करीब डेड़ दशक से मुस्लिम लीग जिस पाकिस्तान की रट लगा रही थी वो आज कागजों में उनके सामने सच होने जा रहा था सिर्फ दो हफ्तों में भारत के खंडित होने की योजना पर मोहर लग गई भगवान राम के बेटे लव का बसाया लाहौर धाकेश्वरी माता का तीर्थ धाका गुरु नानक देव जी का जन्मस्थान ननकाना अब दो टुकडों में बटने जा रहा था और अगर कोई इस विभाजन की योजना से अन्थिग्य था तो वो थी भारत की मासूम और निर्दोश जन था जिस पर ये विभाजन कहर बन कर तूटने वाला था 1947 को अंग्रेजों द्वारा किया विभाजन देश का पहला विभाजन नहीं था अंग्रेज इससे पहले 1905 में भी बंगाल का विभाजन कर चुके थे लेकिन उस विभाजन का पहले बंगाल में और फिर पूरे देश में इतना मुखर विरोध हुआ कि अंग्रेजों को 1911 में अपना फैसला वापस लेना पड़ा था विभाजन का जो काम अंग्रेज 1905 में नहीं कर पाए वो 1947 में करने में कैसे सफ़ल हो गए तो जो बात 1905 के बंगाल को 1947 के भारत से अलग बनाती है वो है कॉंग्रेस पार्टि मुस्लिम लीग और भारतिय कम्यूनिस्ट 1905 में बंगाल विभाजन के दिरोत के बीच ही 1906 में मुस्लिम लीग का जन्म संयुक्त बंगाल के ठाका में हुआ बंग बंग आंदोलन के बाद जन्मी मुस्लिम लीग में 1909 में मारले मिंटो सुधार के नाम पर प्रथक निर्वाचन प्रणाली मांग से शुरू करके अगले 30 साल में अलग इस्लामिक राष्ट्र पाकिस्तान के नाम पर भारत को मजभ़ब के नाम पर बांट कर रख दिया 1920 के तुर्की के खलीफा के समर्थन में चलाए गए कॉंग्रेस के खिलाफत आंदोलन ने मुस्लिम कट्टर पंथियों को यकीन दिला दिया कि वे अपनी गैर जरूरी मांग पर भी कॉंग्रेस के नित्रत्व को मना सकते हैं इसके बाद 1930 में अल्लामा एकबाल ने पहली बार मुस्लिम लीग के अधिवेशन में अलग इसलामिक राश्ट्र की रूप रिखा रख की एकबाल की कलपना के इस अलग इसलामिक देश के लिए पाकिस्तान नाम सबसे पहले चौधरी रहमत अली ने प्रयोग किया जब 1933 के पीसरे गोल में सम्मेलन में चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान अभी नहीं तो कभी नहीं नाम के परचे बाटे और करीब साथ साल बाद 1940 में लाहॉर अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने पहली बार पाकिस्तान नाम के अलग इसलामिक देश का प्रस्ताव पास किया और 1947 में दस लाख लोगों की लाश पर चड़कर एक अलग इसलामिक देश बना लिया और जिस भारत में 1905 में बंगाल का विभाजन नहीं होने दिया वो भारत 1947 में भारत विभाजन नहीं रोप पाया क्योंकि कॉंग्रेस के जिन नेताओं पर लीग के सामने खड़े होने की जिम्मेदारी थी उन्होंने अंत समय में बिना भारत के लोगों को विश्वास में लिये विभाजन का प्रस्ताव सुईकार कर लिया देश तोड़ने के स्खेल में एक हिस्सा भारत के कम्यूनिस्टों ने भी निमाया जब कम्यूनिस्ट निताओं ने भारत को 14 राष्ट्रों का सम्हू बताते हुए, भारत विभाजन को मुस्लिम राष्ट्र के आत्म निर्णय का अधिकार पता गिया। जिसे आत्म निर्णय के अधिकार के माध्यम से हल किया जा सकता है। यदि हम इसके प्रगती शील सार को देखें, तो पाकिस्तान की मांग वास्तव में पंजाब, पठान, सिंध, वलुचिस्तान और पूर्वी प्रांतों की मुस्लिम राष्ट्रियताओं के शेत्रों के आत् इसकले फिससे पहले कभी भारत नहीं आये थे। उन्हें भारत की सांस्कृतिक विरासत, सब्ध्यता, मूल्यों, पीर्थों के विशे में कोई जानकारी नहीं थी। तीन सप्ता हमें तै कर लिया गया कि कौन सा हिस्सा पाकिस्तान कहलाएगा और कौन सा हिस्सा हिस्सा करीब 1.5 करोड़ लोग रातो रात बेघर हो गये और करीब 10 लाख से अधिक लोग इस विभाजन के नाम पर काल के गाल में समा गये। ये विभाजन जिसने आगे चलकर पूरवी पाकिस्तान में एक नए नरसनहार को जन्म दिया। शहर के शहर रातो रात खंडर में बदल गये। शहर दर शहर, दंगे और आगजनी शुरू हो गये। वो लोग जो हवेलियों में रहते थे वो अब रातो रात रिफ्यूजी बन चुके थे। अपना सब कुछ लुटा कर लोग सड़ी गर्मी और बरसात में मीलों तक पहले काफिले हजारों की तादात में अपनी जान बचा कर चले आ रहे थे। सबसे बुरा हाल महिलाओं का हुआ जिनने इस विभाजन की सबसे क्रूर कीमत चुकानी पड़े। 22 जन्वरी को आज पूरा विश्व, होलोकास्ट दिवस के तौर पर मनाता है। लेकिन इस विभाजन की कभी न भूली जा सकने वाली त्रासदी को भारक की ही पूर्व की सरकारों ने कभी याद करने की कोशिश नहीं। 24 अगस्त का दिन दिभाजन विभीश का का स्मरण करने का दिन है। 14 अगस्त का दिन अटल जी की इन पंक्तियों को दोहराने का दिन है। 14 अगस्त का दिन अगस्त का दिन अगस्त का दिन है।